हेलो मित्रों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको नाइन मंथ लग गया है तो कौन सा वो संकेत है और कौन सा लक्षण है जो कि आपको ये बता देगी कि अब अब आपका शिशु जन्म लेने वाला है। वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो इस वीडियो को ध्यान से और ज़रूर देखिए और बिना स्किप किए किए हुए। जैसे ही आपका नाइन मंथ लगता है, थर्टी सेवन वीक के बाद हो मतलब हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। यानी कि थर्टी सेवन वीक के बाद अगर आपकी डिलीवरी हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर थर्टी सेवन से फोर्टीन वीक तक यानी कि सैंतीस से चालीस हफ्ते तक लेबर पेन नहीं आ रहा है तो उनको सीजर ही होती है। सीजर होने की काफ़ी चांस होती है,
क्योंकि इसके कई कारण होते हैं। हो सकता है कि आपका शिशु 14 वीक तक भी आ, आपका शिशु हेड डाउन नहीं किया है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके प्रेगनेंसी के लास्ट मंथ में कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन हो, तो इस वजह से भी आपका शिशु आपको डॉक्टर को सीजर करना पड़ता है। तो आप अपने डॉक्टर से मिले, बात करें कि मेरा लेबर पेन क्यों नहीं आ रहा है, क्या बात है कि मेरा लेबर पेन अब तक नहीं आया है। अगर पॉसिबल होगा तो आपको आर्टिफिशियल लेबर पेन लाकर आप डॉक्टर आपका डिलीवरी करवा देते हैं। अगर आपका जो सर्विक्स है थोड़ा सा उसमें पॉसिबल हो पाता है, आपकी डिलीवरी में थोड़ा कॉम्प्लिकेशन कम होगा, तो डॉक्टर ये भी कर देते हैं कि दवाई और ड्रिप के माध्यम से आपको नकली लेबर पेन ला के और डिलीवरी आपका करवा देंगे। लेकिन अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है तो डॉक्टर आपको सीजर की सलाह देता है, तो कुछ ना कुछ सोच के ही सलाह देता है कि आप अब सीजर करवा लीजिए, आप अब आपको वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो
क्योंकि देखिए मित्रों, शिशु को गर्भ में रहने का भी एक लिमिट होता है, एक टाइम होता है, एक समय होता है। उस लिमिट और उस समय के आगे शिशु आपके गर्भ में नहीं रह पाएगा। अगर आप चाहेंगी कि आपका जो दसवें मंथ में डिलीवरी हो तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि एक टाइम पीरियड होता है, उतने ही टाइम पीरियड तक शिशु आपके गर्भ में रहेगा। अगर ज़्यादा टाइम होगा तो आपके गर्भ में आपका शिशु पोटी कर लेगा और पोटी करके वहीं गंदा पानी पी लेगा, तो आपको शिशु को नुकसान होगा। तो आपको केवल ईडीडी डेट तक ही इंतज़ार करना है, इससे एक दिन भी आपको अधिक इंतज़ार नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपके लिए और आपके शिशु के लिए खतरा साबित हो सकता है। और आपके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि आपका शिशु इस दुनिया में सही सलामत और अच्छे से आए। अगर आपकी डिलीवरी होने वाली है, आपका शरीर और आपकी बॉडी भी कुछ आपको संकेत देती है, कुछ आपके अंदर भी चेंजेज होते हैं जिसको कि देख के आप ये अंदाज़ा लगा सकती हैं कि अब आपकी डिलीवरी कभी भी या कितने दिन में हो सकती है या किस हफ्ते में हो सकती है। तो इसका पहला लक्षण है कि 9 मंथ जैसे ही आपका स्टार्ट होता है, आपके पेल्विस एरिया की मसल्स फ्लेक्सिबल होने लगती है। आपका शिशु अपने सर से आपके पेल्विस एरिया पे दबाव बनाने लगता है, जिस वजह से आपके नीचे के एरिए में यानी कि नीचे प्राइवेट पार्ट के मसल में पे दबाव पड़ता है, जोर पड़ता है और वह एक्टिव होने लगता है। इसके बाद वह लचीला भी होने लगता है, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाए। जब तक आपका सर्विक्स ओपन नहीं होगा तब तक आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाएगी। तो ये फ्लेक्सिबल बनने लगता है और लचीला होने लगता है, मुलायम होने लगता है, जिससे कि उसका मुंह आसानी से खुल पाए और आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द, चुभन, झनझनाहट भी होने लगती है। इससे आपकी कमर में भी दर्द होने लगता है जब आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है। जब आपकी डेट नज़दीक आता है तो आपका शिशु आपके ऊपरी हिस्से को खाली कर देता है, यानी कि आपका शिशु अब हेड डाउन पोजीशन में आ जाता आ जाता है और उसका सारा भार नीचे की तरफ आ जाता है, सारा भार नीचे की तरफ आ जाता है और नीचे फुटबॉल की तरह गोल आपका शिशु हो जाता है। आपको ये महसूस होने लगेगा। आ, अगर आप 9 मंथ में हैं तो इस बात को आप अगर गौर करेंगी, ख्याल करेंगी तो ये आपको महसूस खुद पे खुद होने लगेगा। अगर ब्रेस्ट के नीचे के ऐसे नाभि के ऊपर ऐसे अपना टच करेंगी तो खुद पे खुद बता देगा कि उसका सिर नीचे आ गया है। इसके बाद ऊपर का सारा भाग खाली नज़र आने लगेगा आपको। आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द बढ़ जाता है, यानी कि जब आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो सारा भार नीचे आ जाएगा, तो आपके निचले एरिए में हल्का हल्का दर्द होने लगता है। उठते बैठते चलते फिरते प्राइवेट पार्ट में दर्द आपको होने लगेगा। तेज झनझनाहट के जैसे दर्द, अब ऐसा लगेगा कि अब आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, सारा भार प्राइवेट पार्ट पे ही आ, आ गया है। इसके बाद आपका डिस्चार्ज भी बढ़ जाएगा, बलगम जैसा या पानी की तरह बूंद बूंद करके आपका डिस्चार्ज निकलने लगेगा। तो ये आप समझ लें कि अब आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है, क्योंकि बूंद बूंद डिस्चार्ज जब निकलता है तो वो आपका एमनियोटिक द्रव्य होता है, वाटर लीकेज आपका शुरू हो गया है और जब वाटर लीकेज शुरू होता है तो डिलीवरी कभी भी हो सकती है। इसके बाद आपको लूज मोशन, स्पोर्टिंग होने लगेगा, ब्लीडिंग होने लगेगा, तो ये समझ लें कि अब 1-2 घंटे के अंदर आपकी डिलीवरी हो जाएगी। जब आपको ये स्पोर्टिंग, ब्लीडिंग, पानी की थैली फटना, ये सब symptoms नज़र आ रहे हैं तो 1 घंटे के अंदर आपकी डिलीवरी हो जाएगी। ये सारे symptoms आपको अगर नज़र आने लगे तो आपको दौड़ के भाग के हॉस्पिटल जाना है, घर पे रह के लेबर पेन का इंतज़ार नहीं करना है। जब ब्लीडिंग होने लगे, स्पोर्टिंग होने लगे, पानी की थैली फट जाए, पानी की लीकेज होने लगे तो आपको हॉस्पिटल जाना है, घर पे नहीं रहना है। I hope कि ये हमारे सारी बातें symptoms समझ में आई होगी। समझ में आई तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।